एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चीतों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाउं, गरीब, किसां, मद्द्वर, सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री, निर्मराजी और उनकी टीम को इस अइतियासिक बजेट के लिए बढ़ाई देता हूँ साथियों, परंपरागत रूप से, अपने हाथ से, औजारों और टूल्स से, कड़ी महनत कर, कुछ न कुछ स्रुजन करने वाले करोडों विश्व कर्मा, इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मित्री, अंगिनित लोगों की बहुत बहुत लंबी लिष्ट है इन सभी विश्व कर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाप अनेक पोटसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पीएम विश्व कर्मा काउसल सम्मानी यानि पीएम विकास करोडों विश्व कर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बनलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएं हो कारवार, लोजगार में गस्त महलाएं हो या घरकाम में गस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए, बीचे वर्षों में, सरकार ने अनेक वीद कदम उठाए हैं जल जीवन मिशन हो, जुला योजना हो, पियम आवास योजना हो, ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा, उसके साथ साथ, महलाएं सेलफ हेल गुरूप, एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र, आज भारत में, बहुत बड़ी जगा अपने हाथ एक्वार कर चुका है, उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए, त इसलिए, विमन सेलफ हेल गुरूप, उनके सरवांगन की विकास के लिए, नई पहल बजेट में, एक नया आयाम जोड़ेगी, महलाओं के लिए, एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है, और जन्नों ने काउन के बाद, कि विशेस बचत योजना, सामान ने परिवार की गुरूपनी मापाव बैनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है, ये बजेट, सहतारिता को ग्रामेन अर्थववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा, सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर दे, दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंदारन योजना बनाई है, स्टोरेज कैपेसिटी, बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलाम हुआ है, इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा, किसानों, पशुपारतों और मचलार को अपने उत्पाद की बहतर कीमत में लेगी, साथ यो, अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है, इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल अग्रिकल्चर इंट्रास्रेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए हैं, आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है, भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है, अनेक नाम है, आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुँच रहा है, पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है, तो उसका सरवाधिक लाफ भारत के छोटे किसानों के नसीब में है, और इसलिए आवशक है कि नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए, इसकी एक नई पहचान, विशेश पहचान आवशक है, इसलिए अब इस सुपरफूर को स्री अन्न, स्री अन्न की नई पहचान दी गई है, उसके प्रोच्छान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं प्रिक्ता से, देश के छोटे किसानों, हमारे आदिवाजी भाईवें जो किसानी करते हैं, उनको आर्थिक संबल मिलेगा, और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा, साथियों, ये बजेट सस्तेनेबल फीचर के लिए, ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनमी, ग्रीन एनरजी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पुर्व विस्तार देगा, बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू इकोनमी पर बहुत अधिक बल दिया है, एश्पिरेशनल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ट, वोटरवेग, हर खेतर में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है, नेक्स जंडरस इंफ्रासेक्टर चाहिए, दो हजार की चौदा की तुलना में, इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो परसंड से जादा के वृद्धी की गई है, इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्ये का अभूत्परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा, ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर प्रदा करेगा, एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए आउसर अप्लद कराएगा, इस बड़ेट में इज अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है, मसमीज के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रण की गारंटी की व्यवस्था की गई है, अब प्रिजन्टिव टैस्क की लीमिट बढ़ने से मसमीज को ग्रोव करने में मदद मिलेगी, बड़ी कंपनिया द्वारा मसमीज को समय पर पेमेंट मिले, इसके लिए नई व्यवस्था बनाई लिए हैं, साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्दमबर्ग विकास हो या व्यवस्था हो, साहस हो या संकल्प लेने का सामर्थ हो, जीवन के हर शेत्र में, आज भारत का मद्दमबर्ग एक प्रभुग धारा बना हुआ है, संब्रूत और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए, मद्दमबर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है, जैसे भारत की युवा शक्वी, ये भारत का विशे सामर्थ है, वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्दमबर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्वी है, मद्दमबर्ग को ससकत बनाने के लिए, हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अने को निर्णे लिए और इज अफ लिविंग को सुनिशित किया है, हमने टैक्स रेट को कम किया है, साथ ही प्रोसेस को सिंप्लिफाइड, ट्रांस्परर्ग और फास्ट किया है, हमेशा मद्दमबर्ग के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्दमबर्ग को टैक्स में बड़ी राहत दी है, इस सर्वस पर्ची और विक्सित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बज़ेश के लिए, मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बढ़ाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ, आईए, अब नया बज़ेट आपके सामने है, नए संकल को लेकर के चल पड़े, 2047 में समरुद्ध भारत, समर्फ भारत, हर प्रकार से संपन्न भारत हम बना के रहेंगे, आईए, इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं, बहुत बाद दन्यवाद. आपके बढ़ाएं, आपके बढ़ाएं, आपके बाद दन्यवाद. आपके बाद भात बहुत पराक करना हिलता है तो निर्मला सीतारा मनवरा बजट के रहेंगे.